Hello everyone out there, welcome back to our channel Machine and Me. और मैं आज फिर से पहुंच चुका हूँ यामाहा AUTO WHEELERS showroom में और आज एक धांसू बाइक के बारे में डिस्कस करेंगे। हाँ, बाय लुक्स तो आपको समझ आ गया है, थंबनेल से आपको, आपको पता चल गया है। I am going to discuss about Yamaha FZX, पर इसमें एक अलग सा बात है। क्यों मैं ये बोल रहा हूँ? Due to this new paint scheme. तो ये जो नया पेंट स्कीम है ये है क्रोम, और इस वाला पेंट स्कीम के लिए ये जो बाइक है, इस बाइक का जो ओवरऑल अट्रैक्शन है ये कई गुना बढ़ चुका है। आप खुद ही देख लो, इस एंगल से इस बाइक का लुक्स कुछ हद तक आपको ऐसा देखने को मिलेगा। तो वैसे तो ये गाड़ी एक बहुत ही प्यारा प्यारा लुक के साथ आ रहा था, एक रेट्रो चार्म भी आपको इस बाइक के ऊपर मिल रहा है, पर due to this new edition, मतलब ये नया वाला कलर के लिए इस बाइक का ओवरऑल जो लुक्स है इसमें तो भाई अभी चांद चांद लग गया है। ये क्रोम कलर के लिए इस बाइक का ओवरऑल रेट्रो वाला जो अट्रैक्शन है ये कई गुना बढ़ चुका है। तो ये कितना ब्यूटीफुल है इसे देखने के लिए I think आप लोगों को नियर बाई कोई यामाहा शोरूम में जाना पड़ेगा। और अगर Bardhaman के टेरिटरी से बिलोंग करते हो मैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में AUTO WHEELERS BURDWAN का कॉन्टैक्ट डाल दूंगा, आप वहां से कॉन्टैक्ट करके यहाँ पे आ सकते हो। और ये जो चीज़ है ऐसा नहीं है, ये जो क्रोम है ये सिर्फ फ्यूल टैंक के ऊपर ही आपको देखने को मिलेगा, और ढेर सारा जगह है जहाँ पे आपको क्रोम मिलेगा और उसके साथ ब्लैक है, गोल्डन कलर है। तो इन तीनों का कॉम्बिनेशन से भाई क्या ही लग रहा है, ये बाइक बहुत ही बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो ये बात करेंगे इस बाइक का डायमेंशन रिलेटेड इंफॉर्मेशन के बारे में। तो ये जो बाइक है इसका जो ओवरऑल व्हील बेस है ये है 1330 मिलीमीटर, इसका जो वेट है वो है 139 केजी, और इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है ये है 165 मिलीमीटर, और इसका सीट हाइट है 810 मिलीमीटर, और इसका जो फ्यूल टैंक का जो कैपेसिटी है वो है 10 लीटर का। तो बाकी चीज़ों के बारे में जानने से पहले एक बार इस बाइक का जो लुक्स है हर एक एंगल से आप उसका मज़ा उठा लीजिए। तो ये है ऊपर से इस बाइक का लुक्स, ये है इस एंगल से इस बाइक का कुछ लुक्स, और ये है भाई फ्रंट से इस बाइक का लुक्स। तो आप लोगों को इसका लुक्स कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। और क्रोम आपको सिर्फ फ्यूल टैंक में नहीं, ये प्यारा सा बाई फंक्शन जो एलईडी वाला हेडलाइट है इसके चारों ओर भी मिलेगा। यहाँ पे क्रोम मिल रहा है, और ध्यान से अगर देखोगे तो यहाँ पे ब्लैक इंसर्ट था, तो अभी यहाँ पे भी आपको क्रोम मिल रहा है। तो due to this all chrome setup in the headlight unit ये बहुत ही प्रीमियम आपको फील कराएगा। एक्चुअली ये लग भी रहा है बहुत प्रीमियम। और अगर मैं की को ऑन करूँ तो this the beautiful beautiful looks of this bike. और उसके साथ आपको यहाँ पे एलईडी वाला टर्निंग इंडिकेटर मिल रहा है, और आपको इस बाइक के फ्रंट में विद ग्रेटर्स 41 मिलीमीटर इनर ट्यूब वाला टेलीस्कोपिक फॉर्क भी मिलेगा। ये ग्रेटर के लिए दो प्लस पॉइंट मिल रहा है, एक इस बाइक का जो रेट्रो वाला चार्म है वो बरकरार हो रहा है, और दूसरा ये due to this, uh, ग्रेटर्स। ये जो सस्पेंशन है ये धूल मिट्टी स्लैश से कुछ हद तक प्रोटेक्ट भी रहेगा। और यहाँ पे आपको मार्ट गार्ड जो है फ्रंट वाला वो मेटल का मिल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ एल्यूमिनियम ब्रश पेंट है यहाँ पे ड्यू टू दिस ये पोर्शन भी बहुत प्यारा आपको लगेगा। और डुअल चैनल एबीएस है इस बाइक में, ट्रैक्शन कंट्रोल है इस बाइक में। और इस बाइक का फ्रंट में आपको 282 मिलीमीटर का डिस्क ब्रेक मिलेगा और ब्यूटीफुल गोल्डन कलर के साथ आपको फ्रंट में 100 बाई 80 सेक्शन का 17 इंच का टायर भी मिल रहा है। और इस टायर को अगर ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे ब्लॉक पैटर्न से कुछ मतलब डुअल पर्पस यूज जैसा कुछ लुक्स भी आपको मिलेगा। तो साइड में देखो तो ब्यूटीफुल फ्यूल टैंक के सामने एक एक्सटेंडेड श्राउड आपको मिल रहा है। यहाँ पे भी आपको मेटल मिलेगा, पर ये प्लास्टिक का है, ये वाला पोर्शन मेटल का है। और नीचे आपको एक बैश गार्ड भी मिल रहा है जो मेटल का है। ये बहुत ही अच्छा चीज़ है, प्लास्टिक नहीं है। तो कुछ हद तक अगर मान भी लो कहीं पे टकरा जाता है नीचे से, तो ये इंजन, ये जो साइलेंसर पाइप है, ये कुछ हद तक प्रोटेक्ट भी रहेगा। और इसका जो डिज़ाइन है overall as you can see एक रिव्ड पैटर्न जैसा आपको यहाँ से लगेगा। तो आप लोगों को इस एंगल से इस बाइक का लुक्स कैसा लग रहा है वो भी बताना पड़ेगा। तो अभी मूव करते हैं इस ओर। ओहो, beautiful tear drop shape fuel tank, ये बहुत ही मस्कुलर है बाय लुक्स। आप खुद देख लो, यहाँ पे एक प्लास्टिक का इंसर्ट है ड्यू टू दिस ये बहुत ही मस्कुलर आपको लगेगा। ये इसका फ्यूल फिलिंग कैप। तो एक जो चीज़ है यहाँ पे आपको हिंज नहीं मिल रहा है, मतलब ये पूरा ओपन हो जाता है। आ, यहाँ पे यामाहा चाहता तो थोड़ा सा इम्प्रूव कर सकता था। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो यामाहा का ब्लैक कलर का लोगो है, ये बहुत ही जच रहा है इस क्रोम के ऊपर। FZX का गोल्डन कलर का स्टिकरिंग है ब्लैक के ऊपर, ये भी बहुत प्यारा लग रहा है। और आप यहाँ पे एल्यूमिनियम कलर का बहुत सारे चीज़ देख सकते हो। प्यारा सा एक मफलर भी आपको यहाँ पे मिलेगा। और रेयर में आपको seven step adjustable mono cross suspension मिल रहा है। यहाँ पे 220 मिलीमीटर का डिस्क ब्रेक मिल रहा है। और ये जो रेयर वाला टायर है ये 140 बाई 60 सेक्शन का 17 इंच वाला एक टायर आपको मिलेगा। रेयर में छोटा सा एक टायर हगर मिल रहा है, ये थोड़ा बड़ा होता तो बहुत ही बहुत ही हेल्पफुल होता। और एक जो जगह पे मैं थोड़ा सा निराश हूँ वो है आ, ये रेयर वाला पोर्शन। या मैं चाहता तो इसके ऊपर भी कुछ चेंजेस लेके आ सकता था, पर वो नहीं लेके आया। खैर जो भी है, ये एक स्क्वायरिश डिज़ाइन है, साइड में आप ओवल शेप देख सकते हो। खराब ये नहीं उतना नहीं लगता है, पर हाँ इसमें थोड़ा सा इम्प्रूव किया जा सकता था। और यहाँ पे एक बेसिक सा देखने वाला ग्रैब रेल है जो देखने में बहुत बेसिक है, पर यूजिबिलिटी के देखते के देखो तो ये बहुत ही बहुत ही हेल्पफुल है। और ये प्यारा सा एक सीट आपको मिलेगा, इसका पैडिंग भी अच्छा खासा है और इसमें आप लाइंस देख सकते हो। एंटी स्लिप प्रॉपर्टीज भी आपको यहाँ पे मिलेगा, मतलब हार्श ब्रेकिंग के टाइम में ऐसा नहीं होगा कि आप सामने को फिसल जाओगे। तो ये बहुत ही बहुत ही अच्छा एक चीज़ है।
तो अभी बात कर लेते हैं इस बाइक का इंजन के बारे में। तो यहाँ पे आपको air cool four stroke S O S C two valve वाला 149 सीसी का इंजन मिल रहा है। 12.4 पी एस मैक्स पावर ये प्रोड्यूस करता है 7250 आरपीएम में और 5500 आरपीएम में 13.3 न्यूटन मीटर टॉर्क भी ये प्रोड्यूस करता है। तो ये है कुछ बातें। तो अभी एक काम करते हैं, इसका जो स्विच गियर है, डिस्प्ले है, इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो स्विच गियर यहाँ पे आप देख सकते हो, इंजन किल स्विच है, इग्निशन का स्विच है, स्विच का क्वालिटी एज पर यामाहा स्टैंडर्ड है। और यहाँ पे आप पास स्विच देख सकते हो, headlight upper beam lower beam off on करने के लिए, टर्निंग इंडिकेटर हॉर्न है और आपको यहाँ पे 12 वोल्ट चार्जिंग सॉकेट भी मिल रहा है। और यह है इसका एक प्यारा सा डिस्प्ले। यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल में लाइट आपको मिलेगा, एबीएस का लाइट आपको मिल रहा है। यहाँ पे आप आरपीएम देख सकते हो, स्पीडो देख सकते हो, फ्यूल गेज देख सकते हो। और यहाँ पे ट्रिप के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है, अगर इसे प्रेस करूँ तो टाइम है, यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन है, ओडो है, ट्रिप 1 है, ट्रिप 2 है और ट्रिप एफ है। और अगर आप Yamaha Y connect app use करते हो तो कॉल, एसएमएस, ईमेल अलर्ट भी आपको मिल जाएगा, ऐप कनेक्टिविटी स्टेटस भी मिल जाएगा, फ़ोन बैटरी लेवल स्टेटस भी मिल जाएगा, फ्यूल कंजम्पशन ट्रैकर भी आपको मिलेगा, maintenance recommendation, last parking location, malfunction notification जैसा सुविधा भी आप यामाहा वाई कनेक्ट ऐप के थ्रू उठा सकते हो। तो अभी इस प्यारा सा बाइक का साउंड को एक बार आप लोगों को सुना देते हैं। सो हियर वी गो। तो ये है इस बाइक का साउंड। शोर में हूँ इसलिए ज़्यादा रेव में नहीं करता हूँ। तो आप लोगों को इसका साउंड कैसा लगा वो कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। एक्चुअली मुझे वो जो फील हो रहा है, इसका जो साउंड है ये प्रीटी मच सेटिस्फाइंग है। इसका नोट बहुत ही प्यारा है। जब आप इस बाइक को राइड करोगे तो ये लॉन्ग टाइम भी, भी आपको सेटिस्फाई करता ही रहेगा। तो अभी बात कर लेते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग के बारे में। What is the price of this beautiful beautiful bike? तो अभी मेरा होम टाउन Bardhaman में इस बाइक का एक्स शोरूम प्राइस है one lakh forty one thousand eight hundred rupees. जो बाकी जो कलर अभी, अ, अवेलेबल है उन सभी से लगभग 2000 से लेके 3000 रुपीज़ ज़्यादा, अ, महंगा पड़ेगा। तो ये था इस बाइक के बारे में डिटेल में, डिटेल में हर एक इन्फॉर्मेशन। तो ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को कैसा लगा, ये कंटेंट कैसा लगा, ये नया कलर और ये बाइक आप लोगों को कैसा लगा, वो ज़रूर ज़रूर कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो बहुत ही दूसरे कोई कंटेंट के साथ फिर सब लोगों के साथ मुलाकात होती है। तब तक के लिए stay fantastic and keep raving. Bye bye.